36 गड़ में ED के मामले पर एक नया मोड आ गया है यहाँ पर आज सुरिकान तिवारी ने राइपुर के ED कोर्ट में उसने सरेंडर किया इस तरीके की बातचीत सामने आ रही है आज सरेंडर करने के बाद जब नयाले में उन्हें प्रस्तुत किया गया ED के तमाम अधिकारी यहा पिग्यप्ती के जरीए जिस तरीके से उन्हें बताया था कि कैसे कैसे लोग जो थे वो इस कोल होटाले के मामले में वो जुड़े हुए थे लेकिन आज जब सुरिय कान तिवारी जब यहाँ पर कोर्ट से वो निकल रहे थे 12 दिन की रिमांड यानि कि अब उनसे पूस्ता शुरू होगी अब तक वो फरार बताये जा रहे थे हाला कि इस बात को लेकर भी कॉंट्रोवर्सी है कि क्या वो फरार थे या नहीं थे अगर फरार नहीं थे तो उन्होंने यहाँ पर समरपड कैसे किया यहाँ पर वो किस तरीके से पहुँचे तो यह तमाम बाते अभी भ खत्रा किस से है आखिरकार लगातार राजनितिक इस पर देखने को मिलती थी कि कहीं न कहीं जो केंद्र की तरफ से एडी या आईटी के चापे पड़ते थे तो यहाँ पर लोगों को खत्रा होता था इस तरीकी की बाते कॉंग्रेस कहती हुई नजर आती थी और अब सवाल के जवाब कब तक आएंगे पूस्ताच और क्या कुछ नए मामले सामने होंगे दस तारीक को चारो ही जो आरोपी हैं उनको यहाँ पर फिर से प्रस्तुत किया जाएगा और उसके बाद यह खो सकते हैं कि उनसे पूस्ताच में क्या कुछ बाते निकल कर सामने आई है कौन-कौन से और जानकरियां सुरीकान तिवारी अब तक कहां थे वो आज सीधे न्याल है क्यों पहुंचे किस तरीके से यह पूरा वाक्या हुआ है यह तमाम जो बाते हैं यह अब पूस्ताच का विशे है और पूस्ताच के बात हो सकता है कि कुछ और भी बड़े खुला रहा है यह तमाम ऐसे सवाल है जिसका जवाब अब शायद आने वाले वक्ते पता चलेगा लेकिन अब इसने नया मोड ले लिया है इडी की पूरी कारवाई है वह आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा कि क्या कुछ उसके जाच में निकल कर चिज़े सामने आएंगी आप जो है इसे पूस्टाच होगे क्योंकि में सस्पेक्ट इहीं है जी पूलिकां तिवारी इनके तिलाब रेंग दूर्ग में अटायार दूब इसको बाद पूस्टाच में आएंगे लगाता है फराड तो हम बोले सकते हैं क्योंकि इनों सब्सक्राइब किया है तो अरेस्ट आजी किये 36 गड़ से टीवी नाइन के लिए अमित मिश्रा